देखिए इस देश के अंदर पक्षियों गिंती हो रही है जानवरों गिंती हो रही है पेड़ पौदों की गिंती हो रही है जहां तक कि किनरों की गिंती हो रही है पर पिछलों की गिंती नहीं हो रही तो इसमें धरना देने वाली प्रोटेस्ट करने वाली बात कौन सी है द अगर हमारे सरकार हमें हमारे हक नहीं देती है तो नमस्कार जैबिन सातियों मैं ब्रज मोहन और आप देख रहे हैं जनेतावाज इस वक्त हैं दिल्ली के जंतर मंतर पर जहां पर मद्य प्रदेश से आई हुए ओवी सी मासवा ने एक बहुत बड़ा ब्रोद प्रदेशन पर बड़ा हुआ है ओवी सी महासवाद दिल्ली प्रदेश को बीसी की जात्यकत जनगना करना ओवी सी की जन्संक्या के आदार पर बागीदारी देना इन तमाम मांगों के लेकर ओवी सी के लोग खास करके मद्य प्रदेश के लोग एकटे हुए हैं तो आईए उन्हीं से करते हैं क्यों वह यहां पर आई हैं और क्या मांगे उनकी क्या नामें सराबगा मैं सेफ़र दामूपाल शेफ़र टाइएर पो सिंडे का राश्टी दत मैं उत्तर परदेश के पताब दिल्पसे बिलांग बता हूं तो इस प्रोटेस्ट रखने का क्या मखसर है जो है अलि प्रोटेस्ट करने ही क्या बात है हमारी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद ओभी सी है ये बात तो वो खुद जानते होंगे क्या अच्छा है क्या बुराया है विसके लिए बिलकुल नरेंद्र मोधी ओबी सी है लेकिन वो क्या है ओबी सी के नाम पर एक मोहरा है ईक्या है इसके लिए आवाज फ़णा चाही तब हम समझे ओबी सी है तो हमने बाइब का ने जा रहा है आज वादी 65 परशनलि जो है उनकी अबादी है आप मांते हैं कि वह मुक्हिया का किरदार निवा सकते हैं उन नहीं नहीं है तो मुक्हिया गिरी कैसे निवाएंगे मुखिया गिरी जो है फैमिली की बात अब तो एक समाज और देश की बात हो रही है बाई OBC के नाम पर जो है दोजा 14 में पूरा OBC एगजुट होकर के मोदी की प्रधारमंती बनाया उन्हें नारव दिया था सबका साथ सबका विकास कहां सबका साथ तो है लेकिन सबका विका कि हर मजदूर है जो गरीब है जो लाचार है जो पीडित है जो तौम वह वस्यासधि की लोग एं इनके साथ जो दुराचार किया जा रहा है इनका जो हकाज क्यार मारा जा रहा क्या सिर्फ जो पांच यो रासन पर इस अब दियससे लगा को उन्होंने येसा कहा होगा सबका साथ सबका विकास साइदा उन्होंने अपने अपने दोस्तों के लिए कहा होगा ऐसा तो नहीं है जरूर हो सकता है जनता को ऐसा लगा हो जो है जनता गुमराह हो गई है जनता कुछ समय जो है ज्यादा जागरूक नहीं हो पाई है लेकिन अब जब भी कभी उसको मौका मिलेगा तो सूज बूच के जो भी विकास करेगा उसके नाम पर वोट करेगा आपने भी देखा होगा चुनाव के दर्ग कितने बड़े वादे किये गए दो करण रोजगार हर साल देंगे 15 लाग सब के खाते माएंगे काला धन कितना आ गया कि कितने स्मार्ट सिटिवन हैं कहीं प्रमाड किसी इतनर बहुता है कैच्रिवाल ने बे किया तो सारे वादें ने कुछ है लेकिन नरंदर मोधी ही हो आ पर हें प्रधान मंतरी हमारो देश करिए जितने सारे वादे के हर वादे पर जूटे यहां लगता है आप ब्रोध कर रहे हैं तमाम एक मंच ओवी सी महासवा मंच है जिसके जरीए तमाम देशवर के लोग इकटे हुए हैं लेकिन आप एक सरकार को जो एक राहिनित पार्टी बनाती है उसको एक ओवी सी महासवा प्रिकल्प क्या होगा देखिया सरकार बनाने के लिए ज्यादा वोट क्या हो सकता नहीं पढ़ती लगवा 55-50 परसेंट वोट की जरूत पढ़ती है अब वह भी से कावादी लगवा 65 परसेंट इस देश में हैं अगर ओवी सी जो है पुरे देश का एक जुट हो जाए एक रहे साथ हा जाए तो कल इनके सरकार रिजाएगी मेरे जानते हैं संसंद में सब ज्यादा वीसी की लोगा है और भी लोग है उनसे बात करते हैं सर क्या नाम है आपका मेरे नाम धरबेंज जी कुछ्वा एडवोकेट है और मैं ओवी सी माहस्वा का रश्टी कॉर कमेटी अभूपन्सेट की तक कि किंमें पर पिछदों की नहीं आई तो है दरना देने वानी बात कहें देखिए यह बात तो सिवराज सिंग चौवां जी खुद ओवी सी के उनसे बात कर ले देखिए वो एक कटपुद्ली है और एक कलंकित ओवी सी का मुकमंत्री है जो हमारे बर्ग में जन्मा लेकिन अपने अपने बर्ग के लिए कुछ नहीं किया तो कई न कई वो उनका पतन का समय आ चुका है इस देख के सारे OBC की लोग जाग चुकी हैं मदप्रदेश की भी लोग जाग चुकी हैं कि उनकी 18 साल 18 साल की जो सरकार है उन्होंने आज दिनांक तक हमारी जो हमारी इस्सेदारी की अनुरूप उन्हें रेजर्विशन नी दिया उन्हें एंपलीमेट डाटा नी कराया और जिस प्रकार से बड़ा दिल रखके नितिस कुमार जीने तेज़स्वी आदम ने अपने अपने इस्टेट के अंदर जाते का जड़ना कराने का प्रस्ता पा समाज में एस्टी यो लगातार अत्या बलातकार की खबरें सामने आती रहती है इस पर क्या कहना देखिए इस बात के लिए मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं देखिए जिस प्रकार से ये पूरी तरह से पूरे देश के अंदर मुस्लमों को टार्गेट किय किया फिर दलितों को किया और आप अब ओवी सी के एक एक जाती को टार्गेट कर रहे हैं जिस प्रकार से अभी बुलंद सेर में एक बाल हमारी लोगी समाज की बेटी को उनने उसके साथ बलतकार किया और बलतकार करके एक केट के कुवा था उसमें अत्या कर दी और उसको रात में जला दिया गया और परिवार को बताया नहीं गया ओवी सी तो अपने आप में खुद चत्री है उनके उनका सुसर कैसे हो सकता है बलके जब खवरें आती हैं तो जितनी भी दले तो और आदवासी के मतल सुसरी बात आती है तो उसमें हर सो मैं से 90 ओवी सी के लोग ह होते हैं किए यह लोग सभी यह लोग हमारे लोगों को जितना नियुक्त यह दर्म का फिम्छा यह जो अपिम्म कि नहीं पता कि तो यह को अधिकार दियां वह दिया जो क्पदा पहने यह बोलह दी यह बाबा सापध्वार दी चेत्angoार जितनी राजवीर भगेल जी जैसे ये सबी लोग ये आज जिला पंचाइद में जित्तों और लोगों को बता रहे हैं कि अब हमारे बिना कुछ नहीं होने वाला क्योंकि देश में आदे से ज्यादा आबादी है हर दूसरा आदमी ओभी सी है और अब जे सब को ना ये देश में बिन आदमीड करके काम चलने वाला नहीं है जालो निता जी आपकी बात वात मां लिए आपसे भी सवाल हैं इनको ले ले लेते हैं कर रह रहे से कोई दुस्मनी नहीं है और नहीं हमें ब्यक्ति विसेश से दुस्मनी है हमें अपने अधिकार जो हमारे अधिकारों को बंचित किया जा रहा है हमें अपने अधिकार बराबर मांगना चाहिए और सब तो आप सरकार से बाइब ब्रोध भी नहीं कर रहे हैं और मांग भी चाहते हैं तो आपको किसी ना किसी पॉलिटिक्स पार्टी गा तो सयोग करना पड़ेगा नहीं यह ओविसी जो महाजवा है अगर हमारे सरकार हमें हमारे हक नहीं देती है तो कहीं न कहीं हम प्रंट लाइन बनाएंगे उसकी हम अपने प्रत्याशियों को उतारेंगे यह हमारा प्रोपोजेंडा है 2023 में हम चुनाव लडाएंगे मद्य प्रदेश में पिछले कई सालों से लगबग किसी भी विवाग में अच्छे से भरती नहीं हुई है ठीक है अभी मद्य प्रदेश में बरगतीन का टेस्ट हुआ उसमें 25 तारीक का जो टेस्ट था उसको आउट कर दिया गया तमाम तरह के गोटा ले आते हैं तो इसको लेकर कोई प्लान बनाएंगे रूप रहेंगा नहीं बिलकुल बनाएंगे हम अपनी ओवी सी महासबा के माध्यम से अपनी योजनाइं बनाएंगे और इसके खिलाब जरूर जाएंगे क्योंकि निजी करण बहुत ज़्यादा हो रहा है हमारे लोगों की नोकरिया हमारी ल तो आप देख लीजिए उनको लगवा गए 16-17 बर्स हो गए कुर्सी पर बैटे हुए तो आज तक उन्होंने OVC के लिए क्या किया एक तो जब कि अन्य राज्यों में 27 परसद और रेडी राज लागू है तो इनको तो सबसे पहले यही करना चाहिए ताकि OVC के नाम पर जब बने हैं तो कम से कम OVC के लोगों की चिंता इन्हें करनी चाहिए थी आज चिंता तो छोड़ो इनके हक और अधिकार चीने जा रहा है हैं और कह रहे हैं कि हम आपका आरच्चड देंगे माई का लाल कौन काट सकता है आरच्चड आपका पलाना डिम का इस तरह की बात कर रहे हैं जबकि नोवी सूची में संबेदान एक रूप से इनको उसमें जोड़ना चाहिए तो वो जोड़नी रहे हैं केवल OVC को बलग स्थारी नहीं है OVC की और चुनाव होते हैं तो उनमें भी मतलब कितनी स्थारी चाहिए देखो देखो कट पुल्टली की तरह है अगर काम करेंगे तो निचले करम पर जाईए ना आपने एक व्यक्ति को आपका कहने का मतलब है बीजेपी पार्टी कट पुतली हो या उनक अढ़कार नहीं मिलना है 喝कार नहीं मिलना तो हमारे लिए सब बेकार है कौई ठीक है कोई समझ में आने लगी है बहुत समाज अधिकतर यही कहता है मैं आपके पास काई मैंने बताया हुए ठीक है को अमेशा आज भी जाओ छत्री राजपूत तमाम सेहना चला रहे हैं और सबसे जादा सोशड का जो काम कर रहे हैं अज्ञानता बस कर रहे हैं अलांके जानबूज के नहीं कर रहे हैं वह खुदे से रोजगार मांगिए नौकरी मांगिए तभी इस देश और आपका उद्दार हो सकता है इस वीडियो में सरे पतनाई आप देखते रहे हैं जनित आवाज नवस्का